आपको मालूम होगा कि सीता देवी के नाम पर सीता फल नाम का ब्रिक्ष उत्पन हुआ है इस ब्रिक्ष की विशेषता यह है कि इस ब्रिक्ष में बंदर न चरता है ना इनके फल को खाता है क्योंकि हर्मान जी मा के प्रती लंका में अनेक भाव से उनकी इस्तिती किये थी अगर आप पांच सुक्रवार लश्मी जी को प्राप्ट करना चाहते हैं तो आप छीता फल के ब्रिक्ष में अपनी मनो कामनाय केवल अरपड करके आ जाईए तो आपका काम सिग्र बनने लगेगा आपको करना क्या है कि सुमार को अगर हरी चूली और हरा कपड़ा ठीता फल के ब्रिक्ष में बांद के आ जाएंगे तो आपकी मनो कामनाय पूरी हो जाएगी भोज पत्र में भोज पत्र में ठीता फल से अर ठीता फल में सिरी लश्मी नमा लिक्ष दिंगे तो आपकी तिजोडी भर जाएगी अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगता है इसे लाइक करिए शेयर करिए और नीचे लाल बटन को जरूर जबाईए